सब कौन नव देवक में आपका स्वागत है कभी कभीन सोते हैं कि एक ऐसा नेक काम है जिसकी बहुत सारी अच्छाईयों से तुल्ला नहीं हो सकती है जो बहुत अच्छा काम है और सिर्ष्टि में खुशियों का वर्धन करने वाला है लोगों को सुख देने वाला हुआ ऐसा काम सरी एक ऐसा काम बताएं जो बहुत ही अच्छा हो बहुत कम पैसे खर्चे में हो जाए तो आपने सुन रखे होगी कि एक बेक्ति ने बच्चों को एक रुपया दिया और कहा कि आप एक रुपय से ऐसा चीज लाओ जिससे कमरा भर जाए एक बड़ा लड़का था उस सस पैसा बचा लिए और एक पैसे में कंडिल ले आया और रात में जला दिया पूरा कमरा प्रकास से बहुत है तो क्या ग्यान के समान कुछ भी नहीं है वैसे बहुत सस्ती चीज आपको टिस्ट ग्यान दे रहे हैं जो बहुत अच्छा है वह सस्ती चीज क्या है चीतियों को प्लडूट तो खिला ही सकते हैं भी भी खिला सकते हैं लेकिन आप घर में थोड़ा सा आटा भूल लीजिए और भून करके उसमें थोड़ा सा बूरा मिला भाई अब बहुत सारी हर जगाना रहती है आपके घर में बहुँए आसपास वोगी कहीं जाए बाद में होगी तो अब बंजर जमीन वहां पर होंगी, बहुत सारे जगों पर होंगी, आप वहां पर रज जाएं, चीटियों कभी लोगा, वह से तोड़ा सा जुगें और सम्मान के साथ चीटियों को खिला दें, तो भगवान तो प्रातना कर लें, प्रभु मैं अच्छा बदें, तो क्या होगा और दूर होगा, और चुक्कि आप अच्छा काम करें, नेक काम करें, तो परमात्मा कासिरवार भी मिलेगा, तो क्या हम सब परमात्मा कासिरवार लेने के लिए जीटियों कोटा खिलाएं, और अपने बभवी स्पूल जडर मनाएं, मुझे लगता है हम सब ये नेक क